Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हरियाली तीज कब है, पूजा विधि और शुभ मुहूर्त के बारे में। भारत में हरियाली तीज या हरतालिका तीज का बहुत महत्व होता है। हर साल श्रावण महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया को हिंदू सुहागन महिलाएं हरियाली तीज का व्रत रखती हैं। इस साल अगर हम बात करें तो पूरे भारत में हरियाली तीज का शुभ मुहूर्त 11 अगस्त 2021 दिन बुधवार को है। इसी दिन हरतालिका तीज का त्यौहार मनाया जाएगा। हरियाली तीज का महत्व यह है कि सुहागन महिलाएं अपनी पति की लंबी उम्र की कामना के लिए निर्जला व्रत रखती हैं, जबकि कुंवारी लड़कियां अच्छे वर की प्राप्ति के लिए यह व्रत रख सकती हैं। इसी दिन भगवान शिव ने देवी पार्वती की तपस्या से खुश होकर उनसे विवाह किया था। इसलिए महिलाएं इस दिन हरे वस्त्र, हरी चूड़ियां और सोलह श्रृंगार करके पति की दीर्घ आयु और सुख शांति के लिए मां पार्वती से प्रार्थना करती हैं। तो आइए जानते हैं हरियाली तीज का शुभ मुहूर्त। सावन के शुक्ल पक्ष की तृतीया को यानी 10 अगस्त मंगलवार शाम छः बज के ग्यारह मिनट पर हरियाली तीज शुरू होगी। 11 अगस्त शाम चार बज के छप्पन मिनट तक यह खत्म हो जाएगी। अगर हम पंडितों की माने तो 11 अगस्त को पूजा करने के कई शुभ योग हैं। हरियाली तीज की व्रत तिथि यही है। इस दिन पहला शुभ मुहूर्त सुबह चार बज के चौबीस मिनट से पाँच बज के सत्रह मिनट तक का है। वहीं दूसरा शुभ मुहूर्त की बात करें तो यह दो बज के तीस मिनट से लेके तीन बज के सात मिनट तक का है। इसके अलावा यह दस बजे से अगर हम बात करें रवि योग भी चालू हो रहा है। हरियाली तीज की पूजा विधि की बात करें तो तीज वाले दिन सुबह सुबह उठ के स्नान आदि से निवृत्त होके आप लोग सोलह श्रृंगार करें, पूजा का संकल्प लें, पूजा स्थल की साफ सफाई करें, मिट्टी से भगवान शिव और माता पार्वती की मूर्ति बनाएं, उन्हें लाल कपड़े के आसन पर बिठाएं, पूजा की थाली में सुहाग की सभी चीज़ें रखें, पार्वती और शिव चालीसा का पाठ कर भगवान शिव और माँ पार्वती को आप लोग एक तरीके से भोग लगा सकते हैं, अर्पित कर सकते हैं फल वगैरह, मिठाई वगैरह। तीज कथा और आरती के बाद पूजा समापन करी जाती है। महिलाएं दिन भर निर्जला व्रत रखती हैं और अगले दिन अपना व्रत खोलती हैं। हरियाली तीज यूं तो पूरे भारत में मनाई जाती है, लेकिन उत्तर भारत में महिलाएं इसे खास पर्व के रूप में धूमधाम से मनाती हैं। इस दिन जैसा हमने आपको बताया, महिलाएं सोलह श्रृंगार करती हैं से एक साथ और सावन का झूला झूलती हैं और गीत गाती हैं। साथ ही महिलाएं इस दिन अपने मायके से आने वाले चीज़ों का भी रिवाज है उनको। इस दिन हरे कपड़े, हरी चूड़ियां पहनने और मेहंदी लगाने का चलन है। मान्यताओं के अनुसार माँ पार्वती ने भगवान शिव को वर के रूप में पाने के लिए कठोर तपस्या करी थी, जिससे प्रसन्न होकर सावन के शुक्ल पक्ष की तृतीया यानी हरियाली तीज के दिन ही भगवान शिव ने माँ पार्वती से विवाह किया था।
तभी अगर हम बात करें तो व्रती महिलाओं पर भगवान शिव और माता पार्वती की विशेष कृपा प्राप्ति के लिए यह व्रत रखा जाता है। साथ ही इस दिन मांस मदिरा का सेवन ना करें, किसी के लिए बुरा आप लोग ना सोचें और ना ही बुरा करें, दान दक्षिणा अवश्य करें और साथ ही अच्छे से हरियाली तीज मनाएं। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारे channel Gyan Mantra home remedy subscribe कीजिए। धन्यवाद।